मरते दम तक नहीं होगा कमर दर्द, घुटनों में दर्द, कभी नहीं होगी पथरी, मोटापा होगा सदा के लिए दूर। भयंकर से भयंकर पुराने से पुराना जोड़ों का, घुटनों का दर्द रहता है, Knee Pain, Joint Pain की, अर्थराइटिस की, गठिया की प्रॉब्लम रहती है। अष्टांग हृदयम जो कि हमारी आयुर्वेद की ग्रंथ आज से ढाई हजार साल पहले वाग्भट ऋषि ने लिखी थी, उनका नुस्खा बताने जा रहा हूं। तो वीडियो को ध्यानपूर्वक अंत तक अवश्य देखें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, है ना। हमें कुछ भी लाइक करने के पैसे नहीं मिलते हैं, हमारा मोटिवेशन अप हो जाता है, हमारा इंस्पिरेशन बढ़ता है अगर आप हमारी वीडियोस को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन घंटे के बटन को दबाने के बाद ऑल नोटिफिकेशंस पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जब भी मैं अपने चैनल पे किसी भी बीमारी से संबंधित एक वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल में तुरंत एक सेकंड के भीतर मिल जाए। दोस्तों, इस होम रेमेडी को बनाने के लिए तीन तरीकों का आपको इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले आप ये लाइव वीडियो में देख सकते हैं, मुझे नीचे कमेंट में लिख करके ज़रूर बताएं कि आपके गांव में, आपके शहर में इसको क्या कहते हैं। कई लोग इसको ग्वार पाठा कहते हैं, कई लोग इसको ग्वारे कहते हैं, कई लोग दोस्तों इसको एलोवेरा कहते हैं। आप लोग क्या कहते हैं, आप किस गांव से, मुझे नीचे लिख के ज़रूर बताएं। और दोस्तों तीन तरह के एलोवेरा यानी कि तीन प्रकार के ग्वार पाठा दोस्तों भारत में उपलब्ध होते हैं। ये जो आप लाइव वीडियो में एलोवेरा देख रहे हैं, ग्वार पाठा देख रहे हैं दोस्तों, ये वाला आपके गांव में लगा कि नहीं, मुझे नीचे लिख के ज़रूर बताएं। यही वो दोस्तों एलोवेरा जो कि जोड़ों के दर्द के लिए, घुटनों के दर्द के लिए, कमर पीठ के दर्द के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। एक दोस्तों ना येलो येलो कलर का भी एलोवेरा मिलता है, उसका प्रयोग आपको नहीं करना। ये जो आप डार्क ग्रीन कलर का, और दोस्तों इसके ऊपर ना हल्के हल्के वाइट वाइट जैसे स्पॉट दिख रहे होंगे, ये वाला जो एलोवेरा होता है ये बहुत फायदेमंद होता है दोस्तों जोड़ों के दर्द के लिए, घुटनों के दर्द के लिए। ये आपके ब्लड सर्कुलेशन को इंप्रूव करता है। साथ में दोस्तों जिनके घुटनों से ग्रीस खत्म हो गई है, किसी भी तरह की दोस्तों फ्लेक्सिबिलिटी की प्रॉब्लम है, उम्र बढ़ने के साथ में जिनको जोड़ों घुटनों में दर्द होता है, उनके लिए बहुत फायदेमंद होता है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, ग्वार पाठा यानी कि एलोवेरा ले लेना। लगभग लगभग दोस्तों मान के चलिए जितना मैंने आपको लाइव वीडियो में दिखाया उतना, उसको जिस तरह से मैं आपको दिखा रहा हूं इसी तरह से टुकड़ों में कट करके साइड वाले हिस्सों से, ये जो आप वीडियो में देख रहे हैं इस तरह से आपको कट करके बीच में इसकी जो जेल होती है वो आपको निकाल लेनी है कटोरी में। कितनी मात्रा में जेल निकालनी है, लगभग लगभग दोस्तों मान करके चलिए 15 से 20 ग्राम की मात्रा में। ये जेल को आगे मैं आपको घुटनों में लगाना सिखाऊंगा, लेकिन ये तीन प्रोसेस में बनाना होता है। यानी कि पहले इसको आपको जेल निकालना होता है, फिर इसको ब्लेंड करना होता है, बीच में जड़ी बूटियां कुछ मिलानी होती हैं जो कि आगे मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। फिर इसको गैस पे चूल्हे पे रख के गर्म करना होता है जो कि आगे मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। यही एलोवेरा को अगर आप अपने बालों में लगाते हैं तो बालों के बीच में दोस्तों, अगर आप इसके बीच में थोड़ा सा नीम की पत्तियों का रस मिला करके लगाते हैं बालों में, तो बाल उम्र से पहले सफ़ेद नहीं होंगे और जड़ेंगे भी नहीं दोस्तों, और किसी तरह की डैंड्रफ की प्रॉब्लम भी नहीं होगी।
यही एलोवेरा को अगर आप दोस्तों नीम और थोड़ी सी हल्दी के साथ में अपने स्किन में लगाते हैं, जिनको फोड़े फूसियाँ हो जाती हैं गर्मियों के मौसम में या फिर स्किन की प्रॉब्लम होती है, यही वो एलोवेरा जो बहुत फ़ायदेमंद होता है। अगर आप हल्दी के साथ में और नीम की पत्तियों के साथ में, उनके पाउडर के साथ में अगर आप मिला करके लगाते हैं। यहाँ पे मैंने ब्लेंडर ले लिया, ग्राइंडर जार ले लिया है। दोस्तों आपको भी ले लेना है। इसके बीच में ससमे ऑयल लगभग लगभग एक छोटे चम्मच की मात्रा में मिला करके आपको एलोवेरा को ब्लेंड कर लेना है। ध्यान रखिए एलोवेरा आपको 15 ग्राम की मात्रा में लेना है, एकदम फ्रेश होना चाहिए दोस्तों। इस तरह से दोस्तों आपकी एक जेली बन के, जेल बन करके तैयार हो जाएगी। अब दोस्तों इसके बीच में आपको जड़ी बूटियाँ मिलानी है, उसके बाद में आपको पकाना है इसको। तो आगे चलिए जानते हैं, जोड़ों का, घुटनों का दर्द, कमर पीठ का दर्द, Knee Pain, Joint Pain की प्रॉब्लम जिनको होती है दोस्तों, उनको एक मैं चीज रिकमेंड करूँगा मेरी वीडियो को देखने के बाद। यूट्यूब पे आपको सर्च करना है ईशा फाउंडेशन सदगुरु। उनसे दोस्तों आपको एक प्रैक्टिस सीखनी है जिसका नाम है अंगमर्दना और सूर्य क्रिया। दोनों में से कोई भी एक प्रैक्टिस सीख करके सुबह उठ करके 15 से 20 मिनट उनका अगर आप अभ्यास करते हैं, और ये जो मैं आपको होम रेमेडी बता रहा हूँ एलोवेरा की, ग्वार पाठे की, इसका प्रयोग करते हैं, लगाते हैं घुटनों में, जोड़ों में, तो दोस्तों पुराने से पुराना, भयंकर से भयंकर जोड़ों का, घुटनों का दर्द पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं आधे बड़े चम्मच की मात्रा में मैंने इसके बीच में हल्दी यानी कि टर्मरिक मिलाई है। हल्दी के बीच में एंटी इन्फ्लामेटरी तत्व बहुत प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं जो कि सूजन को कम करते हैं जोड़ों के दर्द में, घुटनों के दर्द में, और इन एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी जो इसके बीच में होती हैं दोस्तों वो क्या करती हैं, आपके घुटनों में ग्रीस प्रदान करने में भी मदद करती हैं, और घुटनों की जो ब्लड सर्कुलेशन होती है जो कि दोस्तों सही से ना होने के कारण आपके घुटनों में ग्रीस खत्म हो जाती है और लचीलापन खत्म हो जाता है, उसको दोबारा लाने में ये हल्दी मदद करती है। एक चीज़ का ध्यान रखें, ताज़ी हल्दी जो होती है ना दोस्तों, उसको घर पे सुखा करके उसका पाउडर बनाएँ, उसी के बाद में दोस्तों आपको हल्दी का प्रयोग करना है, क्योंकि मार्केट में जो हल्दी आती है उसके बीच में दोस्तों रंग भी ऐड किए जाते हैं, यानी कि कलर्स ऐड किए जाते हैं आर्टिफिशियल, वो एकदम हेल्थ के लिए अच्छी नहीं होती है। तो घर पे ताज़ी हल्दी ला करके मंडी से आपको घर पे ही सुखा करके धूप में पाउडर बनाना है इसका। दोस्तों ये आप देख सकते हैं, आपको अच्छे से पाँच से सात मिनट तक चम्मच को चला चला करके मिक्स कर लेना है। उसके बाद में मैं आगे आपको प्रोसेस बताऊँगा इसको गर्म करने का, कितनी मात्रा में गर्म करना है और लगाना कैसे, वो मैं आपको बताता हूँ घुटनों में। इससे ज़बरदस्त, इससे बेहतरीन औषधि जोड़ों के दर्द के लिए, घुटनों के दर्द के लिए अष्टांग हृदयम, जिसको वाग्भट ऋषि ने लिखा था हमारी आयुर्वेद की ग्रंथ, उसमें कोई नुस्खा नहीं बताया गया इससे बेहतरीन। ये दोस्तों पुराने से पुराने Joint Pain की प्रॉब्लम को तो ठीक करता है, खासकर ऐसे लोग जिनको दोस्तों हड्डियों से कटकट की आवाज़ आती है, क्रैकलिंग साउंड्स ऑफ जॉइंट्स आती है दोस्तों, चलते हैं तो कटकट की आवाज़ आती है, उनके लिए भी बहुत अच्छा होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मैंने पेस्ट बनाई थी, जो मैंने यहाँ पे जेल बनाई थी एलोवेरा की, उसको मैंने कढ़ाई के बीच में डाल लिया और धीमी आंच पे आपको इंडक्शन ऑन कर लेना है और इसको तब तक पकाना है जब तक एक उबाला, एक बॉइलिंग पॉइंट नहीं आ जाता है। उसके बाद में आपको बंद कर देना है, ये ज़्यादा नहीं पकाना है। और अगर आप तेज़ आंच में पकाएंगे दोस्तों ये जल जाएगा, तो ये चीज़ का ध्यान रखिए, आपको एकदम स्लोली स्लोली ही पकाना है इसको। उसके बाद में दोस्तों जैसे ही आप देख सकते हैं वीडियो में, जैसे ही इसके बीच में उबाला आना स्टार्ट हो जाएगा, आप लाइव वीडियो में देख रहे हैं, मैं आपको ये बना करके दिखा रहा हूँ Joint Pain की, Knee Pain की रेमेडी, जोड़ों के दर्द के लिए, घुटनों के दर्द के लिए। तो दोस्तों इसको आपको ठंडा कब तक करना है, ठंडा तब तक आपको करना है जब ये थोड़ा-थोड़ा गर्म रहना चाहिए। इसको दोस्तों फिर आप क्या कर सकते हैं, रुई की सहायता से, कॉटन की मदद से आप जहां पे भी आपको जोड़ों में, घुटनों में, कमर पीठ में दर्द होता है, उस जगह में आपको लगा करके ऊपर से गर्म कपड़ा बांध देना है। दोस्तों गर्म कपड़ा बांधना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसको रात को सोते समय प्रयोग करेंगे तो ये सबसे ज़्यादा बेहतरीन होता है। हफ्ते में दोस्तों मिनिमम मैं आपको बता रहा हूँ तीन बार इसका प्रयोग करें। और जो मैंने आपको प्रैक्टिस बताई है सूर्य क्रिया या फिर अंग मर्दना, मेरी वीडियो को देखने के बाद आप यूट्यूब पे सर्च करना कि सूर्य क्रिया अंग मर्दना ईशा फाउंडेशन सदगुरु, आप ऐसे लिखना तो आपको प्रैक्टिस मिल जाएगी। उसका अभ्यास अगर आप करते हैं तो भयंकर से भयंकर जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द पूरी तरह से ठीक हो जाता है। दोस्तों डेढ़ महीने के बाद में इसको लगाना आपको बंद कर देना है और हफ्ते में तीन बार ही लगाना है और रात को सोते समय लगाना तो सबसे बेहतरीन होता है। सुबह भी लगा सकते हैं आप। इसके अलावा खट्टी चीज़ें और बहुत ज़्यादा ठंडी तासीर वाली चीज़ें आपको बिल्कुल भी सेवन नहीं करनी है। दोस्तों भयंकर से भयंकर जोड़ों का, घुटनों का दर्द इससे ठीक हो जाएगा। धन्यवाद।